फ्रेंड्स, मैं हूँ पायल और आज मैं आपको बताऊँगी कि शादी वाला gajar ka halwa घर में कैसे बनाएँ। इसके लिए मैंने दो किलो गाजर ले ली है, जिसको मैंने छील के धो के रख लिया है। गाजर इस टाइम जाड़े का सीज़न है तो बहुत ही अच्छी अच्छी आ रही है और उसको मैंने फिर कद्दूकस कर लिया है। देखिए, इसके बाद मैंने एक कढ़ाई फ्लेम पे रख दी है, जिसमें मैंने थोड़ा सा देसी घी दिया है। जब हमारा घी गर्म हो जाए तब हमें इसमें गाजर डालनी है और गाजर को भूनना है। गाजर को घी में भूनने से इसमें शाइनिंग आ जाती है और इसका कलर बहुत ही प्यारा आता है। देखिए, इस तरह से आपको 10 मिनट तक गाजर भूननी है। गाजर ने पानी छोड़ दिया है। अब धीरे धीरे हमें इस पानी को सुखाना है। जब हमारा पानी सूख जाएगा तब हम इसमें दूध डालेंगे। देखिए, अब हमारा पानी सूख रहा है, सब सूख गया है। उसके बाद मैंने एक लीटर दूध को गर्म करके रख लिया है। इसमें आप मलाई वाला एक किलो दूध डालिए। आप बिना दूध के भी पका सकती हैं गाजर, लेकिन दूध में जब हम गाजर पकाते हैं तो उसका कलर बहुत ही रेडिश आता है। और नहीं, दूध में नहीं पकाती हैं तो उसमें आपने देखा होगा कि थोड़ा सा मतलब कि डार्क डार्क बहुत ही रेड टाइप सा होता है, तो वो कलर अच्छा नहीं लगता है। अब हमने आधी किलो चीनी ले ली है जो हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छे अच्छे से मेल्ट करेंगे। अब हमारी चीनी भी पानी छोड़ेगी तो हमने अपनी फ्लेम तेज़ कर दी है और इसको पानी सूखने तक चलाएँगे। पंद्रह मिनट का टाइम लगता है इसमें। उसके बाद मैंने थोड़ी सी kishmish, थोड़े badam और kaju ग्रेट करके रख लिए थे जो हम इसमें डाल रहे हैं, क्योंकि बिना मेवे के तो स्वीट्स में मज़ा ही नहीं है। अब हम उसको धीरे धीरे चलाएंगे और उसके बाद हम अपनी फ्लेम को बहुत ही स्लो कर देंगे। इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा घी और डाला है, इसको हम घी में भूनेंगे। हलवाई जो होते हैं ना, उसमें घी काफ़ी लगाते हैं तो इससे उनका हलवे में चमक बनी रहती है और बहुत ही टेस्टी लगता है वो। देखिए, इसमें यह हमने एक बार पहले भून लिया घी डाल के, एक बार बाद में। अब हम इसमें मावा डालेंगे। मैंने आधी किलो मावा लिया है इसमें, जो कि मैं दो राउंड में डालूँगी इसको। एक राउंड में मैंने डाल लिया है और धीरे धीरे इसको चलाया है ताकि ये नीचे तक पहुंच जाए। इसके बाद मैं इसमें एक चम्मच इलायची पाउडर डालूँगी। इलायची पाउडर बाद में डालना है हमें हलवे में, पहले नहीं डालना है ताकि इस हलवे में हमारी स्मेल बनी रहे।
इस तरह से मिला दिया है। अब मैं अपना दूसरे राउंड का मावा भी डालूँगी और इसको अच्छे से चलाऊँगी। अब हमारा gajar ka halwa बनके रेडी हो गया है। देखिए कितना प्यारा कलर आया है। अब हम इसको सर्विंग बाउल में करेंगे। मैंने ज़रा सा मावा रख लिया था ग्रेट करके ऊपर गार्निशिंग के लिए और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स रख ली थी जिसको मैं गार्निशिंग कर रही हूँ। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, मेरी विधि पसंद आई हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Okay, thank you.